होली खुशियों का त्यौहार है और होली में लोग एक दूसरे के साथ जम के रंग खेलते हैं। लेकिन कई बार इस खुशियों में रंग में भंग पड़ जाता है जब कोई चूक हो जाती है। जी हाँ, होली खेलने वक्त छोटी सी भी चूक आपको अंधा या फिर बहरा बना सकती है। किस प्रकार से होली खेलने वक्त सावधानी बरतनी चाहिए, इसी पर हमें ज़्यादा जानकारी दी गाजियाबाद के वरिष्ठ ENT surgeon doctor BP Tyagi ने।
मैं आपके चैनल के माध्यम से ये बताना चाहूँगा कि जो होली है उसमें जो पिचकारी और गुब्बारे हम चलाते हैं, जो गुब्बारे फेंकते हैं और पिचकारी चलाते हैं, अगर पानी अंदर जाता है तेज़ रफ्तार से तो ये जो हमारा पर्दा है उसको रप्चर कर देता है। पर्दा 0.1 एमएम का होता है। अगर वो रप्चर हो जाता है तो पानी अंदर जाता है जो कि इन्फेक्टेड वाटर है, वो वहाँ इन्फेक्शन कर सकता है। इन्फेक्शन दो तीन तरह का होता है, एक बैक्टीरियल होता है, वायरल होता है और फंगल होता है। इन्फेक्शन होने के बाद हड्डी गलना, नस पे सूजन आना, ये सब दिक्कतें बढ़ने लगती हैं और इसको हम ए एस ओ एम बोलते हैं अपनी लैंग्वेज में। ये जो बीमारी है फिर ऑपरेशन के द्वारा उसको हम ठीक कर सकते हैं, ऑपरेशन के बिना वो ठीक नहीं होती है। इसलिए आँख में पिचकारी लगना तो आँख को डैमेज कर सकता है और कान में पिचकारी लगना हमारे कान को डैमेज कर सकता है। और अगर डैमेज करेगा तो हमारे कान से सुनना भी कम होगा, बधिरता होगी, आँख में लगेगा तो आँख से दिखना भी कम होगा। तो आपके चैनल के माध्यम से जो भी होली खेलते हैं, मैं उनको ये गुजारिश करूँगा कि वो सौहार्दपूर्ण होली खेलें, हेल्दी कलर्स लगाएं। हेल्दी कलर्स हमारे घर में होते हैं, जैसे हल्दी होती है, मेहंदी होती है, मैदा होता है, जो हमारे फूल होते हैं उनका पाउडर होता है, वो सब हेल्दी कलर्स हैं।
कोई सेफ्टी टिप अगर आप देना चाहें कि होली से पहले अगर वो तैयारी कर लेते हैं तो अपने आप को बचा सकते हैं बेसिक इंजरी।
सेफ्टी टिप ये है, जो होली खेलने जा रहे हैं आ, उनके लिए ये सेफ्टी टिप है कि वो पहले प्लग्स लगाएं, आंखों पे पूरा चश्मे से कवर कर लें और पूरे शरीर पे वो कोई भी ऑयल, जैसे नारियल ऑयल होता है, मस्टर्ड ऑयल होता है, उसको लगा के अगर निकलेंगे तो किसी भी कलर का इफ़ेक्ट स्किन पे नहीं आ पाता है। और अगर हम प्लग लगाएंगे तो कोई पिचकारी मारता है तो हमारे कान में नहीं जाएगा। हम पूरा चश्मा पहनेंगे कवर करके तो आंख में कोई ऐसी पिचकारी वगैरह या गुब्बारा नहीं लगेगा। तो ये हमें सावधानी रखनी है, क्योंकि अधिकतर जो गुब्बारे फेंकने वाले बच्चे होते हैं वो छत पे बैठे रहते हैं और जो पिचकारी वाले होते हैं वो साइड में खड़े रहते हैं। तो ये उनके लिए है जो वैसे घूमते हैं या जो बाइक पे चलते हैं, उनको ज़्यादा इस तरह की इंजरीज होती है।